हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो थोड़ा सा काम करते ही थकान महसूस करते हैं, जिन्हें खून की कमी हो गई है और खून बढ़ाने के लिए वो लोग टैबलेट्स का सहारा ले रहे हैं। महिलाएं तो अक्सर टैबलेट्स खाना भी भूल जाती है क्योंकि ज़्यादातर महिलाएं खुद की तरफ कभी ध्यान ही नहीं देती। इसलिए आज मैं शेयर करने जा रही हूँ घरेलू उपाय जो कि बॉडी में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ाते हैं। शरीर में खून की कमी यानी एनीमिया। एनीमिया एक मेडिकल कंडीशन है जिसमें शरीर में रेड ब्लड सेल्स की कमी हो जाती है। ऐसे में व्यक्ति के शरीर के सभी हिस्सों में खून के साथ साथ ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा पहुंचने में परेशानी हो जाती है। महिलाओं में खून की कमी के कारण एनर्जी का ना रहना, सिर दर्द, चक्कर आना जैसे कॉमन प्रॉब्लम्स नज़र आते हैं। कुछ घरेलू नुस्खे, हेल्दी डाइट और स्वस्थ जीवन शैली को अपनाकर खून की कमी से होने वाले रोगों से बचा जा सकता है। चलिए जान लेते हैं। एक नींबू एक गिलास पानी में निचोड़कर पीने से खून तेजी से बढ़ता है। पालक में vitamin A, vitamin C, vitamin B nine, iron, fibre और कैल्शियम अधिक मात्रा में होते हैं। पालक एक ही बार में 20% तक आयरन बढ़ा सकता है। पालक का हम सब्जी तो बना ही देते हैं और हम इसका सूप बनाकर भी पी सकते हैं। एक गिलास टमाटर का जूस हर रोज़ पिए या फिर आप सेब और टमाटर का जूस एक साथ भी पी सकते हैं। सोयाबीन में विटामिन और आयरन की मात्रा अधिक मात्रा में होती है। एनीमिया होने पर सोयाबीन बहुत ही लाभ प्रदान करता है। सोयाबीन को उबालकर खा सकते हैं या फिर हम रोज़ के सुबह के चाय के जगह सोया चाय पी सकते हैं। सोया चाय पाउडर कैसे बनाने हैं इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। मैं खुद हर रोज़ सोया चाय का सेवन करती हूँ, जिससे मुझे बहुत लाभ मिले हैं। सबसे आसान तरीका, आप गुड़ के साथ मूंगफली खा सकते हैं। लेडीज़ किचन में काम करते करते भी गुड़ और मूंगफली खा सकते हैं। इसके आप लड्डू बनाकर भी खा सकते हैं। खून बढ़ाने के लिए आप दूध और खजूर का सेवन कीजिए। रात में सोने से पहले कुछ देर पहले दूध में खजूर डालकर रखें और थोड़ी देर बाद इसे पी लें, या फिर आप सिर्फ खजूर खाना चाहते हैं तो हर रोज़ सुबह नाश्ते में 2 या 4 खजूर का सेवन करें। आपके बॉडी में खून तेज़ी से बढ़ जाएगा। आइए जान लेते हैं फलों में कौन-कौन से फल खाना है। आम, सीताफल, सेब, पपीता, चीकू, नींबू और अमरूद का सेवन अधिक मात्रा में करें, जो कि बॉडी में हीमोग्लोबिन बढ़ाने के लिए मदद करते हैं। अगर इनमें से कोई फल अवेलेबल नहीं है तो आप नाश्ते में हर रोज़ एक केले का सेवन ज़रूर करें। हर रोज़ नाश्ते में ड्राई फ्रूट शामिल करें। किशमिश, अनाज, गाजर और दालें अपनी डाइट में शामिल करें। मूंग, चने, मोठ और गेहूं को अंकुरित करके इसमें नींबू मिलाकर नाश्ते में खाएं। खाली पेट इसे खाने से बहुत फायदे मिलते हैं। शरीर को ज़रूरी पोषक तत्व मिलते हैं और एनीमिया कम करने में मदद मिलती है। आइए अब जान लेते हैं कुछ लाइफस्टाइल चेंजेस के बारे में।
ज़्यादा चाय का सेवन ना करें क्योंकि चाय आयरन बनाने में रुकावट पैदा करता है। नारियल पानी अवेलेबल हुआ तो सुबह के नाश्ते के बाद ज़रूर ले, यह खून बढ़ाने में मदद करता है। सुबह नहाने के बाद सूरज की किरणों में ज़रूर बैठे। किसी भी प्रकार का ज़्यादा स्ट्रेस ना ले क्योंकि ज़्यादा स्ट्रेस लेना हीमोग्लोबिन कम करने के लिए एक कारण बनता है। रात में देर रात तक ना जगे और रात में कम से कम आठ घंटे की नींद ले। अब मैं बताने वाली हूँ कुछ ऐसी टिप जो आपको ज़रूर फॉलो करनी है। अगर आपके आहार में आपने हरी सब्जियाँ शामिल किया है तो आपको इसके साथ विटामिन सी रिच फ्रूट्स लेना है, जैसे कि नींबू, संतरा, क्योंकि विटामिन सी आयरन अवशोषण का काम करता है। अगर आप हरी सब्जियाँ ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो उनमें से आयरन अवशोषित करने के लिए विटामिन सी की ज़रूरत होगी, जो नींबू से पूरी होगी। इसीलिए आप हर रोज़ भोजन में नींबू को ज़रूर शामिल करें। आपके आहार में फलों को ज़रूर शामिल करें। आपको फल नहीं मिल रहे तो आप दिन में एक केला ज़रूर खाएं, जिससे एनीमिया कम होने में बहुत मदद मिलती है। और सबसे आसान, आपको सुबह के सूरज की किरणों में आधे घंटे के लिए तो बैठना ही बैठना है। जितना मैंने वीडियो में बताया है उसमें से आपने आधे से कम चीज़ों पर भी ध्यान दिया तो आपका हीमोग्लोबिन लेवल medicine लिए बिना ही बढ़ जाएगा। अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा हो तो ऐसे ही Health tips के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि कोई नया वीडियो आप मिस ना कर पाओ। Thanks for watching my video.